नमस्कार बच्चों, मैं राजेश कुमार मीणा, सहायक आचार्य इतिहास, राजकीय महाविद्यालय अटरू बारह। बच्चों, आज हम बीए प्रथम वर्ष के पेपर फर्स्ट प्राचीन भारत के इतिहास के टॉपिक स्कंदगुप्त के उपलब्धियों के बारे में अध्ययन करेंगे। स्कंदगुप्त की क्या उपलब्धियाँ थी? स्कंदगुप्त गुप्त काल का एक महान शासक है, इसकी उपलब्धियों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। स्कंदगुप्त अपने महान वंश का अंतिम महान सम्राट था। चंद्रगुप्त द्वितीय की तरह उसने लोक में विक्रमादित्य देवराज की उपाधियों से अपनी प्रसिद्धि प्राप्त की। स्कंदगुप्त चंगेज खां व नेपोलियन की भांति नृशंस एवं क्रूर साम्राज्यवादी विजेता नहीं था। वह एक उच्च आदर्श वाला धर्म विजेता शासक था, जिसने पराजित शत्रुओं के प्रति दयालुता से प्रेरित होकर व्यवहार किया। स्कंदगुप्त का शासनकाल 455 ईस्वी से लेकर चार सौ सड़सठ ईस्वी तक चला। कुमारगुप्त प्रथम की मृत्यु के बाद स्कंदगुप्त गद्दी पर बैठा। कहा जाता है कि स्कंदगुप्त को अपने सौतेले भाई पुरुगुप्त से संघर्ष भी करना पड़ा था। इसके अलावा स्कंदगुप्त का हूणों से संघर्ष हुआ। स्कंदगुप्त के हूणों के संघर्ष की चर्चा करते हैं। स्कंदगुप्त को सिंहासन पर आसीन हुए अभी अधिक दिन नहीं हुए थे कि हूणों का आक्रमण करना प्रारंभ हो गया। भीतरी स्तंभ लेख के विवरण से मालूम होता है कि हूण आक्रमण की विध्वंसकारी बाढ़ को रोकने के लिए स्कंदगुप्त ने भीषण प्रचंडता से उनका सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। स्कंदगुप्त द्वारा हूणों पर विजय प्राप्त करने के संबंध में जूनागढ़ लेख में कहा गया है कि उसने शत्रुओं का दर्प इस तरह आमूल भग्न कर दिया था कि मलेच्छ देशों में भी उसके रिपुगण उसकी विजय का सुयश उद्घोषित किया करते थे। हूणों को खदेड़ता हुआ स्कंदगुप्त अपने एशियाई प्रदेशों में भी घुस गया और उसने उनके मूल प्रदेशों पर विजय प्राप्त कर ली। इस प्रकार जिन खूंखार हूणों के सामने ईरान और रोम दोनों ने घुटने टेक दिए थे, उन्हीं की दूसरी शाखा को भारत में स्कंदगुप्त के सामने घुटने टेकने पड़े थे। स्कंदगुप्त ने हूणों के आक्रमण को रोककर भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति को नष्ट संस्कृति को नष्ट एवं भ्रष्ट होने से रोक लिया और हूणों के आक्रमण को रोककर भारतीय सभ्यता और संस्कृति की रक्षा की। स्कंदगुप्त ने हूणों पर विजय प्राप्त की और महान उपलब्धि प्राप्त की। उसका साम्राज्य बहुत बड़ा था। उसके साम्राज्य विस्तार की भी चर्चा करते हैं। स्कंदगुप्त का साम्राज्य अपनी शक्ति के सर्वोच्च शिखर पर था, जो काठियावाड़ से बंगाल तक समस्त उत्तरी भारत तक फैला हुआ था। पश्चिमी दिशा में सौराष्ट्र, कैम्बे व गुजरात एवं मालवा भी उसके राज्य में सम्मिलित थे। जूनागढ़ अभिलेख से सौराष्ट्र पर उसका अधिकार सिद्ध होता है तथा सिक्के से कैम्बे तट और कच्छ पर उसका अधिकार सिद्ध होता है। संपूर्ण मध्य प्रदेश उसके अधीन था। बंगाल, बिहार पर भी उसका अधिकार था। इस प्रकार उसका साम्राज्य हिमालय से नर्मदा तक और बंगाल से सौराष्ट्र तक फैला हुआ था। धन्यवाद।